Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो guys please subscribe my channel. Guys एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस ये एक Timeless रीडिंग भी है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए है तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच ज़रूर करेगी। गाइस ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। स्टार्ट करेंगे गाइज आपकी रीडिंग को देखने की कोशिश करते हैं कि आपके पर्सन इस वक्त में आपसे क्या चाहते हैं, ठीक है, वो आपसे क्या चाहते हैं। अभी let's see. Please guide कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स के, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स मेरे व्यूअर्स से इस वक्त में क्या चाहते हैं, please guide me. Seven of swords, six of pentacles, hmm, knight of pentacles, king of swords.
हम्म फर्स्ट रो में आया है seven of swords, six of pentacles, knight of pentacles, king of swords, justice. Second row में आया है hierophant, nine of cups, star, queen of wands, ten of pentacles and फिर बॉटम से आए हैं eight of wands and sun. Okay, आपसे आपका पर्सन क्या चाहता है इस वक्त में? देखिए यार, आ, मुझे ऐसी लगती है एनर्जी पहली ही गाइस, आपका पर्सन पहली ही एनर्जी में भागता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, पहली ही नीचे मुझे ऐसी लग रही है एनर्जी अभी फिलहाल में, ठीक है। जो लोग भी रीडिंग देखने आए हैं, आप में से काफी सारे लोगों के पार्टनर आपसे रन करने की कोशिश कर रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, ठीक है। या तो गाइस देखिए दो दो तरह की सिचुएशन है, या तो आप मैरिड हैं इस पर्सन के साथ और ये आपके साथ मैरिज में रहना नहीं चाहते, ठीक है, या आपके साथ मैरिड लाइफ कंटिन्यू नहीं करना चाहते, ये इसलिए भाग रहे हैं आपसे। या फिर दूसरी एनर्जी ऐसी है कि ये आपसे भाग इसलिए रहे हैं क्योंकि ये ऑलरेडी कहीं शादी कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, ठीक है, या फिर हो हो चुकी हो, ठीक है, ये भी पॉसिबिलिटी है क्योंकि जब आपके पर्सन की हो जाती है शादी then तो फिर वो भागेंगी आपसे। तो ये वाली एनर्जी यहाँ पर नजर आती है बहुत सारे लोगों के लिए भी। हेरोफेंट और सेवन ऑफ सॉर्ड्स, ये पर्सन मुझे रन करता हुआ नजर आ रहा है। आपसे क्या चाहता है? हम्म मुझे यहाँ पर जो जिस तरह से एनर्जी समझ में आई है पहली वाली, आपका जो पर्सन है वो six of pentacles and nine of cups का कार्ड दे रहा है, जिसमें बात हो रही है खुशियों की और बैलेंस की। इस वक्त में आपके पर्सन ये चाहते हैं कि आप अपने आप को बैलेंस करें, ठीक है, और आप अपनी खुशियों पर ध्यान दें। देखिए यहाँ पर एनर्जी ऐसी है कि जो भी इंसान है अभी इस पर्सन के अंदर इश्यूज बहुत स्ट्रांग हैं, ठीक है, और जब तक इस पर्सन के इश्यूज हैं तब तक ये आपके साथ कोई बैलेंस क्रिएट करेंगे नहीं, ठीक है। तो इस वजह से भी ना यूनिवर्स आप लोगों को सेपरेशन देते हैं, ठीक है ना। जब आप वो देख लेते हैं कि एक पार्टनर जो है उसके अंदर इतने ब्लॉकेजेस हो रखे हैं कि उसको डर लगता है, ठीक है, उसको गिल्ट रहता है, उसको शेम लगती है, या फिर उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्राइड की एनर्जी है, ईगो बढ़ गया है, ठीक है, उसको अपने अलावा कोई दिख नहीं रहा है, एक्सेप्टेंस में नहीं है, प्राइड में है, डिजायर में है। जब इस तरह की ऊर्जा में एक पार्टनर को देखा जाता है तो वो ऑटोमेटिक सेपरेशन क्रिएट होता है, ठीक है ना, वो यूनिवर्स के थ्रू ही क्रिएट होता है। ऑल्सो आप दोनों भी साथ में नहीं रह सकते, ठीक है ना, जब इतने सारे ब्लॉकेजेस होते हैं किसी कनेक्शन में। तो यहाँ पर आपके जो पर्सन है मुझे रन करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अब ये आपसे क्या चाहते हैं? आपसे ये पर्सन यही चाहते हैं कि आप अपनी लाइफ में बैलेंस क्रिएट करें और अपनी लाइफ को आ, अपने लाइफ को सुधारने की कोशिश करें, अपनी खुशियों पर फोकस करें, ठीक है, मतलब अपनी खुशी इस पर्सन को फिलहाल में ना माने, ठीक है, ये आपके पर्सन आपसे चाहते हैं, ठीक है। आप लोग ये चाहते होंगे कि आपके पर्सन वापस आए और आपकी खुशियों को पूरा करें, बट ये पर्सन कहीं ना कहीं ये चाहते हैं कि आप अपनी खुशियों को पूरा करें, ठीक है। और इस पर्सन से इस वक्त में उम्मीद ना रखें, because जो पहला ही कार्ड सेवन ऑफ सॉर्ड्स का आया जो दिखा रहा है कि ये इंसान अभी भाग रहा है आपसे, ठीक है, आपकी एनर्जीज से भाग रहा है। देखिए जब आप लोगों की एनर्जीज में इतना अंतर होता है ना, तब भी आपके कनेक्शन में सेपरेशन आता है, ठीक है। ये एनर्जीज का गेम होता है। अगर एक इंसान है जो काफी अच्छे से सोच रहा है, काफी पॉजिटिव है और यहाँ स्टैंड स्टैंड कर रहा है, दूसरा पार्टनर है जो बहुत ही लो वाइब्रेशनल उसकी हरकतें हैं, अब इधर क्या है, वाइब्रेशन का कोई मैच नहीं है, तो इन दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाना बहुत मुश्किल हो जाएगा और ये बहुत कोशिश करेंगे एक दूसरे के साथ एडजस्ट करने की, उसके बाद अलग हो जाएंगे या भागने लगेंगे। तो आपका पर्सन जो भी लो वाइब्रेशनल एनर्जी में होता है वो भागता है हमेशा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मुझे ये एनर्जी लग रही है with seven of swords card आपके पार्टनर की। तो आपसे क्या चाहते हैं, आपसे ये चाहते हैं कि आप इस समय में अपनी लाइफ को बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश करें, ठीक है। अपनी लाइफ के हर एरिया में अच्छा बैलेंस क्रिएट करें ताकि आप खुशियों को अट्रैक्ट कर सकें, ठीक है। जो बैलेंस क्रिएट करता है, जो हाई वाइब्रेशन में मूव करता है, उसकी लाइफ में खुशियां ऑटोमेटिक आने लगती है, उसके ब्लॉकेजेस हील हो जाते हैं और काफी कुछ वो अट्रैक्ट करने लगता है। तो आपका पर्सन कुछ ना कुछ इसी तरीके का मैसेज यहाँ पर दे रहा है, because यहाँ पर knight of pentacles and star card के साथ ये पर्सन ये भी मैसेज दे रहे हैं कि बहुत स्लो है आपकी तरफ आते आते, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोगों के पार्टनर काफी स्लो हैं, ठीक है, और ये आपको बहुत बेहतर पता होगा कि आपके पर्सन के अंदर कितनी कमियां हैं, ठीक है। कुछ लोगों के पार्टनर जो होते हैं वो उनके अंदर उतनी सारी कमियां नहीं होती हैं, ठीक है, और वो बहुत जल्दी उनका सेपरेशन खत्म हो जाता है। कुछ लोग बोलते हैं कि मैम मेरा डिवाइन टाइमिंग बहुत लेट क्यों हो रहा है, कुछ लोग ये बोलते हैं कि मेरा डिवाइन टाइमिंग तो बहुत जल्दी आ गया, कुछ लोगों के छह ही महीने में आ जाता है, किसी का एक साल में, ठीक है, और कुछ लोगों को दो दो तीन तीन साल भी लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी जो पर्सन की एनर्जीज है वो बहुत ही बहुत ही लो है, ठीक है, तो उस एनर्जी को चेंज होने में, शिफ्ट होने में काफी टाइम लग जाता है। ये कार्ड इसी की बात करता है। ये पर्सन भी काफी स्लो, कुछ लोगों के पार्टनर यहाँ पे बहुत स्लो नजर आ रहे हैं मुझे आते आते, ठीक है। तो जिन जिनके भी जिनको भी ये पता है कि मेरा पार्टनर बहुत ही ज्यादा नार्सिसिस्ट टाइप हरकत करता है या फिर बहुत ही लो वाइब्रेशनल है, ठीक है, उनकी यहाँ पर एनर्जी मुझे ये लग रही है कि बहुत ही स्लो है आपकी तरफ आते आते, क्योंकि बहुत हीलिंग की नीड है, बहुत सारे ब्लॉकेजेस हील होने की यहाँ पर जरूरत है। सबसे ज्यादा तो आप यहाँ देख सकते हैं किंग ऑफ सॉर्ड्स की ही एनर्जी है, ठीक है। तो ये पर्सन कहीं ना कहीं ये भी बता रहे हैं कि मतलब आप देख सकते हैं कि मुझे एनर्जी अभी भी इस पर्सन की लड़ाकू विमान टाइप की लग रही है, ठीक है। अभी भी ये पर्सन बहुत ही rude stick rude strict also बहुत ही ज्यादा ईगोस्टिक बिहेव कर रहे हैं, ठीक है। तो ये अभी फिलहाल की एनर्जी मुझे बहुत ही डाउन यहाँ पर नजर आती है, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, वो मेरे व्यूअर्स यहाँ पर इस एनर्जी में है, ठीक है। आप बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव हो उस वक्त में, काफी आ, काफी गुड लुकिंग हो, काफी ज्यादा स्पिरिचुअल हो रखे हो, ठीक है। तो आप अच्छी एनर्जी में हो इस पर्सन के कंपैरिजन में, ठीक है ना। मुझे ये एनर्जी लग रही है कि आप इस पर्सन के कंपैरिजन में काफी अच्छी एनर्जी में हो। यहाँ पर किंग सॉर्ड्स के आए हैं, क्वीन वॉन्ड्स की आई हैं, ठीक है। आप काफी स्पिरिचुअली वर्क कर रहे हो, काफी अट्रैक्टिव हो, काफी आपका ऑरा शाइन कर रहा है इस वक्त में, और आपका जो पर्सन है वो मुझे थोड़ा सा रूड, थोड़ा सा ईगोस्टिक नजर आ रहा है, थोड़ा सा गुस्से में नजर आ रहा है, ठीक है। गुस्सा भी एक लो वाइब्रेशनल एनर्जी होती है, तो अभी इस एनर्जी में कुछ यहाँ पर मैच नजर नहीं आता है। ऑल्सो यहाँ पर जस्टिस की भी एनर्जी है, यहाँ पर कर्मा की भी एनर्जी है कुछ लोगों के पार्टनर्स के लिए, जो एक, एक यहाँ पर you know justice card के साथ ये बता रहा है कि इस पर्सन को एक लंबा हो सकता है कि कर्मा फेस करना पड़े यहाँ पर, ठीक है। कुछ ऐसा मैसेज मिल रहा है, मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई करूंगी कार्ड्स को। किस चीज का जस्टिस है यहाँ पे, किस चीज में जस्टिस है angels? Page of wands, five of pentacles, judgement, moon and wheel of fortune, five of cups. Oh my god, ओह, इस पर्सन की तो अभी बहुत ज्यादा क्लास लगेगी गाइस, बहुत ज्यादा। काफी स्ट्रांगली मुझे ये नजर आता है। जस्टिस कार्ड दिखा रहा है कि बहुत सारे लोगों के पार्टनर देखिए जिन्होंने बहुत जबरदस्त आपके साथ इमेच्योरिटी दिखाई है, और खासतौर से ऐसी इमेच्योरिटी दिखाई है जहां पर आपका पार्टनर लोगों पर फ्लर्ट करता रहा, ठीक है। एक अच्छा कनेक्शन होने के बाद भी इस पर्सन ने मल्टीपल कनेक्शंस को मल्टीपल कनेक्शंस को इनवाइट किया अपनी लाइफ में, मल्टीपल कनेक्शंस में गए। इस पर्सन का अगर बहुत ही गुड लुकिंग है, बहुत ही प्यारी इस पर्सन की पर्सनैलिटी रही है, तो उस पर्सनैलिटी का इस पर्सन ने ऐसा फायदा उठाया कि लोगों के साथ कनेक्शंस बनाए, ठीक है, फ्लर्ट किया, ठीक है, आपका दिल तोड़ा, आपको बहुत ज्यादा हर्ट किया, ठीक है। कनेक्शन में चाहे आपके हस्बैंड हो चाहे वाइफ हो, ये मैटर ही नहीं करता। लेकिन अगर इस पर्सन ने इस लेवल की मैच्योरिटी दिखाई है तो अभी बहुत कड़क और बहुत ही खतरनाक मुझे यहाँ पर एक कर्मा की वाइब आई है guys. Justice, judgement, wheel of fortune, five of cups with moon card, five of pentacles. ये मतलब ये बात कर रहा है कि अगर आप ऐसा चाह रहे हैं, ठीक है, कि आपका पर्सन वापस आए, जिनकी भी ये रीडिंग यहाँ पर स्ट्रांगली निकल कर आई है, ठीक है, जिस पर्सन जिसका पर्सन इस लेवल का इमेच्योर इंसान रहा है कि उसने कनेक्शन में बहुत ज्यादा मतलब आपके साथ रहते हुए भी आपको मल्टीपल थर्ड पार्टीज में डाला, ठीक है, और हमेशा ही अपनी मर्जी का काम किया, बहुत ही ईगो दिखाया, ठीक है, हमेशा अपनी चलाई, जब मन हुआ कनेक्शन में आ गए, जब मन हुआ मूव ऑन कर गए, ठीक है, आपसे हमेशा ही एनर्जी ली और you know एक तरीके से कह सकते हैं हम कि इक्वल बैलेंस हुआ ही नहीं कनेक्शन, ठीक है, बिल्कुल भी बैलेंस नहीं हुआ है। और आप समझ सकते हैं पेज की एनर्जी बहुत ही मैच्योर एनर्जी होती है, ठीक है। तो अगर आपकी पर्सन ने ये हरकत की है तो इस पर्सन को अभी बहुत भारी यहाँ पर कुछ पे करना पड़ेगा, ठीक है, बहुत भारी पे करना पड़ेगा। तो ये पर्सन आपसे क्या चाहते हैं? ये पर्सन आपसे ये चाहते हैं कि आप अपनी बैलेंस करें लाइफ को और अपनी खुशियों पर ध्यान दें, ठीक है ना। ये पर्सन ये चाहते हैं आपसे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये एनर्जी अपनी खुद ही बता रहे हैं कि इस पर्सन की लाइफ में काफ़ी समय लग जाएगा सन आते आते, ठीक है ना। मतलब ये एनर्जी है कि पॉजिटिविटी आते आते कुछ टाइम यहाँ पर लग जाएगा। हालांकि ये पर्सन आपसे बात करते, बात किए बिना रह नहीं पाते, because आपसे डेफिनेटली हीलिंग मिलती है या फिर आपसे बात करना इस पर्सन को अच्छा लगता है। बट ये जो कार्ड्स बता रहे हैं ये अभी की प्रेजेंट की भी एनर्जी हो सकती है कुछ लोगों की, कि बहुत ही ज़्यादा डेंजरस एनर्जी है ये। Page of wands, five of pentacles, यहाँ पर आपके पर्सन फाइनेंशियली भी सफ़र कर रहे हैं। ये इमेच्योरिटी का ही इस पर्सन का एक, कहते हैं ना कि इमेच्योरिटी की सज़ा है, ठीक है। यहाँ पर कुछ कर्मा काम कर रहा है, मतलब डिवाइन टाइमिंग यहाँ पर रोल प्ले कर रहा है। यहाँ पर ये जो भी चीज़ें होंगी वो डिवाइन टाइमिंग पर होंगी, ठीक है। यहाँ पर फाइव ऑफ कप से बहुत ज़्यादा रिग्रेट और बहुत ही ज़्यादा पछतावा है यहाँ पर, एंड मून की एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा इस पर्सन के अंदर छुपा हुआ है बहुत कुछ, एंड जजमेंट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग परीक्षा आपके पर्सन की ली जा रही है इस वक्त में। तो आपकी पर्सन आपसे क्या चाहते हैं? फिलहाल तो मुझे ये लग रहा है कि पर्सन ये चाहते हैं कि आप अपने ऊपर ध्यान दें और अपने आप में ग्रो करते रहें, ठीक है, और आप अपनी हीलिंग करते रहें, because जिस तरीके से आपके पर्सन ने यहाँ पर हरकतें की है ना, देखिए आपको बेटर पता होगा कि आपके पार्टनर ने आपके साथ कनेक्शन में क्या किया है, उसके हिसाब से आपका पार्टनर यहाँ पर पे करेगा, ठीक है। अब आप अपने पर्सन के साथ रहे हो, कुछ लोगों का कनेक्शन एक साल का रहा है, कुछ लोगों का कनेक्शन दो साल का, कुछ लोगों का पाँच साल का, कुछ लोग मैरिड लोग जो यहाँ पर हैं वो दस दस पंद्रह पंद्रह साल वाले भी हैं जिनका कनेक्शन रहा है, ठीक है। तो आपको ये पता होगा कि आपके पार्टनर ने आपके साथ कितने साल यहाँ पर इस तरीके की हरकत की है या फिर कितना आपको रुलाया है, कितना आपको परेशान किया है, आप बेटर जानते हैं। तो यहाँ पर जो भी एनर्जी निकल कर आई है आप उससे इस तरीके से रेजोनेट कर सकते हैं कि आपको बेहतर बेहतर पता है कि आपका पर्सन किस तरीके का है, क्या वो सेवन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी में रहता है, ठीक है, क्या वो इसी तरीके से भागता रहता है हमेशा, आया गया आया गया, मल्टीपल कनेक्शंस में जाना, थर्ड पार्टीज में इन्वॉल्व होना, ठीक है, फ्लर्ट करना यहाँ वहाँ, और आपको भी बात, आपसे बात करना और यहाँ वहाँ भी कहीं ना कहीं फ्लर्ट करते रहना, आप कोई क्वेश्चंस का जब भी आपने सवाल पूछे आपके सवालों को उल्टा सीधा जवाब देना, मैनिपुलेट करना, ठीक है, एनर्जी को ड्रेन करना, आप, आपको लो पर लेकर आना, आपके आपके करियर पर आपको फोकस ना करने देना, जो भी इस तरीके की एनर्जी आपके पर्सन ने जितने साल भी और जैसे भी की है, ठीक है, तो मतलब वो यहाँ पर मुझे नजर आती है कि इस पर्सन को निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो आप ये बेहतर समझ सकते हैं कि किसकी एनर्जी हो सकती है, जिसकी भी एनर्जी है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि मैम ये मेरे पार्टनर की एनर्जी हो सकती है because वो इस तरीके का रहा है या रही है, ठीक है। क्योंकि कुछ लोग तो यहाँ पर हस्बैंड वाइफ भी ऐसे हैं जो इस तरीके की एनर्जी में यहाँ पर रहे हैं, तो ये मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। तो फिलहाल आप लोगों को बस ये कहा जा रहा है इस पर्सन की तरफ से कि आप अपनी लाइफ पर फोकस करें और आप अपनी लाइफ में अच्छे को welcome करने के लिए कोशिश करें। मतलब एक तरीके से मैसेज ऐसा आ रहा है कि आप अपनी ब्लॉकेजेस को हील करें, ठीक है। अगर आपका कर्मा यहाँ है, ठीक है, और आपका पर्सन मतलब आप आपका गुड कर्मा यहाँ है, इस पर्सन का यहाँ है, तो आप बहुत आगे हैं, तो आप अपनी लाइफ के जो भी बचे आपके ब्लॉकेजेस हैं उनको हील करके आप और अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट कर सकते हैं, आप अच्छे फ्रेंड्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं, आप अपनी लाइफ में मनी के ब्लॉकेजेस को हील कर सकते हैं और खुशियों को भी आप अट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। स्पिरिचुअलिटी को मैं एक चीज़ यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी स्पिरिचुअलिटी के बारे में। कोई आपसे बोल दे कि आपकी किस्मत में ये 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 लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन आप you know आपसे किसी ने बोल दिया कि आपके लाइफ में ये हो सकता है, बहुत कुछ डेंजरस सा बता दे आपको, ठीक है, और आपको बोल दे कि बहुत ही ज़्यादा तुम्हारे साथ तो ऐसा ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है, और आप वास्तव में स्पिरिचुअलिटी में हैं, ठीक है ना, तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जितने भी लोग स्पिरिचुअलिटी में आते हैं उनकी लाइफ में उनका लाइफ का जो कंट्रोल होता है ना वो छोड़कर यूनिवर्स को दे देते हैं, ठीक है, और कहीं ना कहीं वो सरेंडर, बहुत ही ज़्यादा सरेंडर करते हैं और उसके बाद वो इस चीज़ को बिलीव करते हैं कि मुझे कोई गलत काम नहीं करना है, एंड वो कहीं ना कहीं ईश्वर से चाहते हैं कि उनका कर्मा उनके कर्मा को रिलीज कर दिया जाए इस लाइफ टाइम में, क्योंकि वो अच्छे रास्ते पर आने के लिए तैयार हैं और किसी के साथ गलत करना नहीं चाहते। ऐसे लोग जो होते हैं जो सही रास्ता चुन लेते हैं, लोगों की मदद करना चुन लेते हैं और अपने कर्मा को ख़त्म करना चुन लेते हैं, उनकी लाइफ का, उनका जो भी भाग्य, उनकी डेस्टिनी में जो भी गलत सलत लिखा होता है वो परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तो जितने लोग भी ऐसा सोचते हैं कि ये चीज़ लिखी है तो ये होगी ही, ठीक है, ये गलत जो लिखा है ये होगा ही, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। जहां आपने जहां आपने अध्यात्म को चुना वहां समझ लीजिए आपने अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया, ठीक है। अब जो आपका कर्मा होगा उसके हिसाब से आप डेफिनेटली अपनी लाइफ को, अपनी डेस्टिनी को चेंज कर सकते हैं। हम लोग बोलते हैं ना आपसे I can create my own destiny, ये पॉसिबल है। अपने आप को स्पिरिचुअली इवॉल्व करके, अपने चक्रास को हील करके, अपने आप को हील करके, अपने ब्लॉकेजेस को हील करके आप अपनी डेस्टिनी को चेंज कर सकते हैं, आप अच्छे लोगों को अट्रैक्ट कर सकते हैं अपनी लाइफ के अंदर। सो, ईश्वर के दर पे आने का ये एक बहुत बड़ा यहाँ पर फायदा लोगों को मिलता है। तो यहाँ पर जो एनर्जी आ रही है इस हिसाब से आप चाहें तो इस पार्टनर का you know आपकी मर्जी है आपको क्या करना है, बट यस आप फिलहाल में इस पर्सन से हटकर खुद पर फोकस करें, ऐसा आपके पार्टनर ही आपको मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। और ये बहुत ही लो वाइब्रेशनल एनर्जी का पार्टनर है, तो ये सबके लिए रेजोनेट नहीं करेगा, ये उनके लिए रेजोनेट करेगा जिनके पार्टनर्स ने बहुत ही मतलब लो ले, मतलब लो लेवल की मेच्योरिटी उनके साथ दिखाई है, एक अच्छे कनेक्शन में होते हुए भी कभी इस कनेक्शन की वैल्यू को नहीं वैल्यू नहीं की और कभी इस कनेक्शन को नहीं समझा। ये मुझे यहाँ पर एनर्जीज में आ, समझ में आ रहा है। ओके, सो हम हम रीडिंग करने वाले थे कि आपका पर्सन क्या चाहता है, एंड ये रीडिंग का जो डायरेक्शन है वो थोड़ा दूसरी दिशा में गया है। सो जो भी मैसेजेस आते हैं कार्ड्स खोलने के बाद जो भी मैसेजेस निकलते हैं हम वो बोलते हैं, क्योंकि वो जो भी मैसेजेस आते हैं वो चैनल मैसेजेस होते हैं। सो, आपको ये रीडिंग कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और रीडिंग पसंद आती है, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you guys.